Hello students, मैं Keshav Kumar Dev Medical Classes के इस नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे instruments used during physical examination, यानी कि शारीरिक परीक्षण के दौरान कौन-कौन से उपकरण यूज किए जाते हैं। इसमें पहले नंबर पे आता है stethoscope, जिसको हम लोग आम बोलचाल के भाषा में आला बोलते हैं। तो इसका यूज क्या है? The stethoscope is a tool used for listening to body sounds, including the sounds of heart, lungs and intestine. यानी कि stethoscope का यूज बॉडी के साउंड को सुनने के लिए किया जाता है, जिसमें हार्ट, लंग्स और इंटेस्टाइन भी शामिल हैं। It is also used while taking blood pressure, यानी जब हम लोग patient का ब्लड प्रेशर लेते हैं उस समय भी इसका यूज हम लोग करते हैं। यानी कि stethoscope एक उपकरण है जिसका उपयोग हृदय, फेफड़ों और आंतों की आवाज़ सहित शरीर की आवाज़ सुनने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग रक्तचाप मापते समय भी किया जाता है। नेक्स्ट है Sphygmomanometer, जिसको हम लोग आम चाल बोलचाल के भाषा में बीपी instrument भी कहते हैं, क्योंकि इसका उपयोग बीपी नापने के लिए किया जाता है। टू मेजर ब्लड प्रेशर, यानी कि ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए किया जाता है। यह तीन तरह का आता है, जिसमें जो सबसे ज़्यादा यूज होता है वो यूज होता है मरकरी वाला, और डिजिटल वाला का भी यूज आजकल बहुत बढ़ गया है, क्योंकि घर में इसका इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। और जो तीसरे तरह का आता है उसको हम लोग एनेरॉयड Sphygmomanometer बोलते हैं, यानी एनेरॉयड बीपी instrument बोलते हैं। इसका यूज बहुत ही कम है, मतलब इसका यूज बहुत कम लोग करते हैं। नेक्स्ट है thermometer. Thermometer का यूज हम लोग बॉडी के टेम्परेचर को मापने के लिए करते हैं, टू एक्सेस बॉडी टेम्परेचर। इसमें यह दो तरह से आता है, पहला है मरकरी वाला, जिसके अंदर मरकरी फिल किया हुआ रहता है, और दूसरा है डिजिटल वाला, इसके अंदर बैटरी लगता है और इसका यूज करना बहुत ही आसान है, इसको पढ़ना भी बहुत ही आसान है, बट इसको पढ़ना थोड़ा सा कम उम्र के बच्चों के लिए मुश्किल है। नेक्स्ट है fetoscope. Fetoscope is a device used to obtain information about fetus within the uterus और वॉम्ब, यानी कि इसका इस्तेमाल हम लोग उस समय करते हैं जब महिला गर्भवती रहती है, तो उसके बच्चे के बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है Ophthalmoscope. यह एक छोटा सा डिवाइस होता है जिसका यूज हम लोग use to examine the inner structure of the eyeball, यानी कि जो patient का आई बॉल होता है उसके इनर स्ट्रक्चर को देखने के लिए हम लोग Ophthalmoscope का यूज करते हैं। हिंदी में देखें तो आई बॉल के अंदर के संरचना को जांच करने में यह डिवाइस मदद करता है।
नेक्स्ट है Proctoscope. Proctoscope एक डिवाइस होता है जिसका यूज हम लोग use to examine the insides of rectum and anus, यानी कि रेक्टम और एनस के अंदर के चीज़ों को देखने के लिए इसका यूज करते हैं, यानी कि मलाशय और गुदा के अंदर से जांच करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है Vaginal speculum. इसका use for examining vagina, cervix etc in females, यानी फीमेल के अंदर वेजाइना और सर्विक्स को जांच करने के लिए इसका यूज करते हैं। इसका यूज सिर्फ फीमेल के अंदर में है, तो उसका यूज कैसे करते हैं? Vaginal speculum widens your vaginal wall so that your doctor can examine your vagina and your cervix. यह करता क्या है कि फीमेल के वेजाइना को यह फैलाता है ताकि डॉक्टर उसके अंदर के चीज़ों को अच्छे से जांच सकें और उसका इलाज कर सकें। नेक्स्ट है otoscope. An otoscope is a tool which shines a beam of light, यानी कि इसके अंदर से रोशनी निकलता है to help visualize and examine the condition of the ear canal and ear drum, ताकि हमारे ईयर कैनल का और ईयर ड्रम का कंडीशन को डॉक्टर अच्छे तरह से जांच कर सकें। आप इस इमेज में देख सकते हैं otoscope को कान में लगाया जाता है और इससे रोशनी निकलता है। इसी रोशनी के मदद से डॉक्टर कान के अंदर के स्ट्रक्चर को जांच करते हैं और अगर कुछ गड़बड़ी पाया गया तो उसका इलाज करते हैं। नेक्स्ट है nasal speculum. This is two blade instrument is inserted into the nostril, यानी कि यह दो ब्लेड वाला इंस्ट्रूमेंट होता है जो नॉस्ट्रिल में यानी हमारे नाक के छिद्रों में घुसाया जाता है। It lets doctor examine the inside of the nose, और डॉक्टर को मदद करता है नाक के अंदर की चीज़ों को जांच करने के लिए और उसका इलाज में भी मदद करता है। नेक्स्ट है Tonometer. A tonometer is device that measures the intraocular pressure inside the eyes, यानी कि टोनोमीटर एक डिवाइस है जो मेजर करता है इंट्राऑकुलर प्रेशर को हमारे आँख के अंदर। हमारे आँख के अंदर जो प्रेशर होता है उस प्रेशर को इंट्राऑकुलर प्रेशर कहते हैं, उसी को यह टोनोमीटर मेजर करता है। आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं, यह आँख के ऊपर लगाया जाता है ताकि यह आँख के अंदर के प्रेशर को जांच सके। नेक्स्ट है Pharyngeal retractor. जैसा कि इसका नाम है फेरिंगियल, तो यह मदद करता है फिरिंग्स की जांच में, यानी कि जो हमारा फिरिंग्स होता है उसकी जांच में यह मदद करता है। A pharyngeal retractor used in surgery to be inserted through the mouth into the groove help, यानी कि यह मुंह के द्वारा फिरिंग्स में डाला जाता है ताकि फिरिंग्स की जांच हो सके और उसका फिर से इलाज किया जा सके। नेक्स्ट है laryngoscope. Laryngoscope होता क्या है? तो ये laryngoscope is a small hand tool that allow a doctor to examine the voice box, यानी larynx, vocal cords, facilitating endotracheal intubation etc.
यानी कि laryngoscope एक छोटा सा डिवाइस होता है जो कि डॉक्टर को मदद करता है वॉइस बॉक्स को चेक करने में, यानी लिरिंक्स जिसको हम लोग कहते हैं, वोकल कॉर्ड्स को चेक करने में, या फिर जब patient का एंडोट्रैकियल इंट्यूबेशन किया जाता है उस समय भी यह मदद करता है। इसके अलावा भी अदर चीज़ों में यह मदद करता है मुंह के अंदर। हिंदी में जो लिखा हुआ है आप इसको पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट है Tongue Depressor. इसका यूज क्या है? Use for depressing the tongue to examine the mouth, throat and oral cavity, यानी कि जीभ को दबाया जाता है ताकि मुंह का, थ्रोट का और ओरल कैविटी का एग्जामिनेशन अच्छे से किया जा सके जीभ को दबाने के बाद। नेक्स्ट है Percussion hammer. इसका यूज हम लोग for testing reflexes during percussion, यानी कि जब हम लोग को शरीर को जांच करना होता है कि कहाँ पर बॉडी पार्ट कोई सुन तो नहीं है, कहाँ पर कितना मतलब चोट लग रहा है या नहीं लग रहा है, तो डॉक्टर इसका इस्तेमाल बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स पर हल्के से हिट करके इसका इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा थोड़ा सा हिट करते हैं और patient से पूछते हैं कि कैसा लग रहा है, उस तरह से डॉक्टर इसका यूज करते हैं। नेक्स्ट है goniometer for measuring the movements and angles of a joint, यानी कि मूवमेंट्स को जांच करने के लिए और हमारा जो जॉइंट होता है उसको जांच करने के लिए इसका यूज डॉक्टर लोग करते हैं। आप सारी चीज़ों को इमेज में देख के समझ सकते हैं। नेक्स्ट है gonioscope for testing the angle of anterior chamber of the eye, यानी जो हमारा आँख होता है उसके अंदर का एंगल को चे-, चेक करने के लिए इसका यूज किया जाता है, यानी आँख के पूर्वकाल कक्ष के कोण का परीक्षण करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। आप इमेज में देख के इसको समझ सकते हैं। तो दोस्तों physical examination का यह वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे instruments हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने के लिए मिल सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे इसी तरह के वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।